हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल एग्जाम Vita में। और यहाँ पर इस video में डिस्कस करने वाले हैं हम topic अक्षांश तथा देशांतर। तो देखिए, ये जो topic है ये आपके लिए बहुत ही important है, क्योंकि एग्जामिनेशन में आपसे इससे क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं और इससे रिलेटेड बहुत सारे topic हैं जो कि आपको आगे पढ़ने हैं। तो ये जो topic है इसको हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, इसको समझने वाले हैं कि आखिर ये अक्षांश देशांतर होता क्या है, किस तरीके से काम करता है और इसको हम क्यों यूज करते हैं, किन जगहों पर यूज करते हैं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि अच्छा, ये जो अक्षांश और देशांतर है इसको हम यूज कहाँ करते हैं, क्यों हमने इसको बनाया या फिर इसका बारे में हम यहाँ पढ़ क्यों रहे हैं या फिर ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। तो देखिए, अक्षांश और देशांतर का हम दो तीन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट यूज करते हैं। पहला तो इंपॉर्टेंट यूज ये है कि पूरी दुनिया पर जितने भी देश हैं, जितने भी जगह हैं, जितने भी पॉइंट हैं, उन सभी का एक स्पेसिफिक एड्रेस पता करने के लिए कि कोई जगह कहां पर है ये हम कैसे पता करेंगे, उसके लिए हम अक्षांश और देशांतर का इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप अपने शहर में घूमते होंगे, कोई इलाका आपको जाना है तो वहां बताते होंगे, उसका एक नाम होता होगा कि इस रोड में आप जाइए, इस मोहल्ले में जाइए, इस इलाके में जाइए तो आपको ये जगह मिल जाएगा। लेकिन जब आप पृथ्वी पर हैं, पृथ्वी पर सिर्फ नाम से तो आपका काम चलेगा नहीं, क्योंकि पृथ्वी पर जो सूरज है वो अलग-अलग समय पर अलग-अलग इलाके में उगता है। पृथ्वी गोल है तो आप डायरेक्शन भी नहीं बता सकते हैं। आप अगर किसी को बोलिएगा कि उत्तर जाए तो वो जाते जाते आपका पहुंच जाएगा नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल से आगे जाइएगा तो और भी उत्तर है। तो इस तरीके से ये चीजें पृथ्वी, पूरे पृथ्वी पर एड्रेस पता करने के लिए नहीं चलता है। तो वहां पर हमने सिस्टम अक्षांश और देशांतर का इस्तेमाल करना शुरू किया, जिसमें कि हर एक जगह पृथ्वी पर जितना भी पॉइंट है, जितना भी जगह है, उस उन सभी जगहों का इस एक स्पेसिफिक अक्षांश और देशांतर होता है। जैसे अगर मैं यहां पर क्लिक करता हूं, जैसे यहां पर क्लिक करता हूं तो यहां पर यह इसका अक्षांश और देशांतर बता रहा है। अक्षांश बता रहा है बत्तीस पॉइंट पांच एक पांच आठ दो जीरो जीरो और देशांतर है चार दशमलव सात एक आठ आठ चार दो। यहां पर ये जो है अक्षांश ये माइनस में है, इसका मतलब ये हम दक्षिणी गोलार्ध की बात कर रहे हैं। तो इसी तरीके से अगर आप पृथ्वी के किसी भी पॉइंट पर जाएंगे तो उसका एक स्पेसिफिक, ये उसका एक यूनिक आपका अक्षांश और देशांतर का मिश्रण होगा। तो देखिए यहां पर अक्षांश और देशांतर होता क्या है इसको हम समझ लेते हैं। हाँ, इसके अलावा जो अक्षांश और देशांतर का इस्तेमाल है वो समय निर्धारण में किया जाता है, या फिर हम एक तरीके से अक्षांश का इस्तेमाल इस बात में भी करते हैं कि जो अलग-अलग इलाके हैं वहां का जो जलवायु है वो किस तरीके का है, इसको भी हम पता करने के लिए करते हैं, यानी नापने के लिए या फिर इंडिकेट करने के लिए यूज करते हैं। अब देखते हैं कि अक्षांश और देशांतर जो है वो एक तरीके से क्या होता है, इसको हम थोड़ा सा शॉर्ट में देखते हैं, फिर हम अलग-अलग करके दोनों को डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखिए अक्षांश और देशांतर जो हैं ये काल्पनिक रेखाएं हैं, काल्पनिक रेखाएं जिसको हमने पृथ्वी के ऊपर खींची है अपनी सहूलियत के लिए।
इसका मतलब यह हुआ, काल्पनिक कहने का मतलब यह है कि जब आप पृथ्वी पर जाइएगा तो जमीन पर आपको असली में वहां पर रेखा खींचा हुआ नहीं दिखेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये हमने अपने जितने भी ग्लोब हैं या फिर जो भी हमारे पास मैप है या फिर हमारे पास जो भी पढ़ाई करने का जरिया है जहां की हम अर्थ के बारे में पढ़ाई करते हैं, पृथ्वी के बारे में पढ़ाई करते हैं, वहां पर हम पृथ्वी के ऊपर अक्षांश और देशांतर को खींचते हैं, नापते हैं। जैसे कि आपके पास ग्लोब होगा तो उसमें देखिएगा आपको अक्षांश और देशांतर दिखाया गया होगा, आपके पास मैप होगा तो उसमें आपको अक्षांश और देशांतर मिलेगा, लेकिन पृथ्वी पर ऐसा कुछ है नहीं। तो हमने अपनी सहूलियत के लिए, पढ़ाई लिखाई के लिए, समझने के लिए पृथ्वी को इन सभी तरीके के अलग-अलग तरीके के इस्तेमाल के लिए हमने दो तरीके की रेखाएं खींची हैं, एक है अक्षांश और एक है देशांतर। अक्षांश क्या होता है? अक्षांश एक तरीके की क्षैतिज रेखा होती है जो कि आपका पूर्व से पश्चिम की ओर या फिर पश्चिम से पूर्व की ओर खींची जाती है, यानी लेटी हुई रेखा होती है जिसको कि हम latitude कहते हैं। अब देखिए पूर्व से पश्चिम, ये तो आपको पता होगा कि जब आप मैप कहीं भी आप देखिएगा तो मैप में आपका उत्तर ऊपर होता है, दक्षिण नीचे होता है, पूर्व इस तरफ होता है, पश्चिम इस तरफ होता है। तो पूर्व से पश्चिम या फिर पश्चिम से पूर्व जो रेखा खींची गई है, लेटी हुई रेखा, ये हमारा होगा अक्षांश रेखा। अक्षांश ऐसा नहीं है कि ये मैंने खींच दिया तो सिर्फ एक ही अक्षांश है, इसके जैसे बहुत ही सारे अक्षांश हैं, कुल मिलाकर एक सौ इक्यासी, वन एटी वन अक्षांश हैं। और इसके अलावा अगर आप जो रेखा देखते हैं, जो मैप में या फिर कहीं भी आपको रेखा देखने को मिलेगी, जो कि रेखा आपका इस तरीके से होगी, यानी खड़ी जो रेखा होगी, ये आपका होता है देशांतर या फिर इसको हम लॉन्गिट्यूड के नाम से भी जानते हैं। अब यहां पर देखिए ये जो अक्षांश और देशांतर हैं, इन दोनों को मिलाकर हम किसी भी जगह का एक लोकेशन बताते हैं। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अलग-अलग इनको डिटेल में थोड़ा हम पढ़ लेते हैं, अक्षांश को अलग से, देशांतर को अलग से। अब यहां पर देखिए सबसे पहले हम अक्षांश की बात करते हैं। तो देखिए हमने देखा कि अक्षांश एक काल्पनिक रेखा है जो कि लेटी हुई इस तरीके से हमारा खींचा जाता है, यानी कि पूरब से पश्चिम या फिर पश्चिम से पूर्व ये खींचा जाता है। अक्षांश रेखा जो होती है इसमें एक मुख्य रेखा होती है। अब ये जो मुख्य रेखा है, इस ये जो है ये आपका जीरो डिग्री होता है, ये आपका जीरो डिग्री होता है, जिसको कि हम भूमध्य रेखा के नाम से जानते हैं, विषुवत रेखा के नाम से जानते हैं, इक्वेटर के नाम से जानते हैं और भी नाम से जानते हैं। और ये जो भूमध्य रेखा है, इसको भूमध्य रेखा इसलिए भूमध्य यानी कि पृथ्वी के मिडिल में है, ये बीच में है, यानी कि ये जो रेखा है ये पृथ्वी को दो भागों में बांटती है। ऊपर वाला इलाका होता है हमारा उत्तरी गोलार्ध और नीचे वाला होता है दक्षिणी गोलार्ध।
दक्षिणी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध दो बराबर भागों में बांटती है और ये हमारा हो गया जीरो डिग्री। अब देखिए यहां पर जो अक्षांश है ये जीरो डिग्री है, तो इसका हम गिनती करेंगे। अक्षांश यानी यहां से हम नापना शुरू करेंगे, एक दो तीन चार इस तरीके से। तो जब हम गिनती करते हैं अक्षांश की तो हम दोनों तरफ जाते हैं, यानी ऊपर भी जाते हैं और नीचे भी जाते हैं। ऊपर जाएंगे तो यहां पर भी एक डिग्री होगा, यहां पर दो डिग्री भी होगा, तीन डिग्री होगा, चार डिग्री होगा। ऐसे करते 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 कुल मिलाकर हम पहुंचेंगे नब्बे डिग्री पर और हमारे पास उत्तरी गोलार्ध में नब्बे अक्षांश रेखाएं हो जाएंगी। बिल्कुल इसी तरीके से नीचे भी होता है, दक्षिणी गोलार्ध में भी होता है। यहां पर भी एक डिग्री होगा, यहां पर भी दो डिग्री होगा, तीन डिग्री होगा, चार डिग्री होगा, करते करते हम सबसे नीचे दक्षिणी गोलार्ध तक पहुंचेंगे और यहां पर हम पहुंचेंगे नब्बे डिग्री पर। तो यहां पर हमारे पास नब्बे रेखाएं नीचे की ओर हो जाएंगी, नब्बे ऊपर नब्बे नीचे और बीच में एक, कुल मिलाकर एक सौ इक्यासी हमारे पास रेखाएं होती हैं। और यहां पर एक बात आपको ध्यान रखने चाहिए कि जो अक्षांश रेखाएं खींची जाती हैं वो एक एक डिग्री के अंतराल पर खींची जाती हैं। तो कुल कितने रेखाएं हो गए? एक सौ इक्यासी। लेकिन कई किताबों में कई जगहों पर यह भी पढ़ाया जाता है कि जो हमारा ये ये उत्तरी ध्रुव है और ये जो दक्षिणी ध्रुव है ये एक रेखा नहीं है बल्कि ये एक बिंदु है, जो कि सच, सच बात है। तो इसको हम अक्षांश रेखा नहीं मान सकते हैं। इस वजह से हमारा जो अक्षांश रेखा की संख्या हो जाएगी वो 179 हो जाएगी। तो अगर आपको एग्जामिनेशन में इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन मिलता है तो आप टिक कर दीजिएगा, आपका आंसर सही हो जाएगा। दोनों एक साथ आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो क्योंकि वहां पर फिर बच्चे लोग केस कर देते हैं और भी बहुत लफड़े होते हैं। यहां पर जनरली कभी भी ये क्वेश्चन पूछा गया है तो दो ऑप्शन आपको ये दोनों एक साथ नहीं मिले हैं, एक ही मिला है, आप टिक कर दीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब देखिए यहां पर जो अक्षांश रेखा है, अक्षांश रेखा की गिनती के, मेरा मतलब है कि अक्षांश रेखा को खींचा कैसे जाता है, इसको हम समझ लेते हैं। तो देखिए यहां पर यह हमारा पृथ्वी है, ये कैसा आकार है, ये गोल है, एक तरीके का स्फीयर है, जियोइड, इसका असली स्ट्रक्चर जो है उसको जियोइड कहा जाता है। लेकिन मान लीजिए कि ये एक स्फीयर है, इसका एक केंद्र भी है जो कि पृथ्वी के बिल्कुल बीचों बीच है, सभी तरफ सभी तरफ से बीचों बीच। वहां से भूमध्य रेखा के तक, यानी सतह पर जो भूमध्य रेखा खींची गई है वहां पर हम रेखा खींचते हैं और फिर इस रेखा के ऊपर एक कोण बनाकर हम नापते हैं कि ये जो कोण है ये कितना डिग्री है, वन डिग्री है या फिर ये टू डिग्री है या फिर ये थ्री डिग्री है। इस तरीके से नापते हैं सतह पर। और ये जो कोण बनेगा ये सिर्फ एक पॉइंट पर थोड़ा ही ना बनेगा, ये तो आपका सर्कल है, मेरा मतलब स्फीयर है, इस वजह से पूरे सतह पर बनेगा। तो इस वजह से इस तरीके से हम सेंटर से भूमध्य रेखा के ऊपर जो कोण बनता है सतह पर उसको नापते हैं और उसके जरिए हम अक्षांश रेखा को निकालते हैं कि कितना डिग्री अक्षांश हमारा यहां पर बनेगा। तो इस तरीके से यहां पर ऐसे बनाने पर एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, ऐसे बनाते बनाते हम ऊपर जाते हैं। तो इस तरीके से हमारा अक्षांश रेखा जो है उसको नापा जाता है। अब यहां पर देखिए जो हमारा अक्षांश रेखा है, इस, इसमें देखिए हमने देख लिया कि एक सौ इक्यासी अक्षांश रेखाएं होते हैं और जितने भी अक्षांश रेखाएं हैं, दो अक्षांश रेखाओं के बीच के इलाके को कटिबंध कहा जाता है। दो अक्षांश रेखाओं के बीच के इलाके को हम कटिबंध कहते हैं। और दो अक्षांश रेखाओं के बीच जो दूरी होती है पृथ्वी के सतह पर वो होती है 111 किलोमीटर, 111 किलोमीटर, 111 किलोमीटर। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आपका कटिबंध वाला भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो हमने तो देख लिया कि पृथ्वी पर कुल मिलाकर एक सौ इक्यासी अक्षांश रेखाएं हैं, लेकिन इन अक्षांश रेखाओं में से कुछ जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो उन अक्षांश रेखाओं के बारे में हम जान लेते हैं। तो पहला तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट हमारा हो गया जीरो डिग्री, जीरो डिग्री है जो। उसके बाद आ जाता है हमारा, इसको मैं थोड़ा सा भारत की ओर कर देता हूं ताकि हमको समझने में आसानी होगी। यहां पर देखिए फिर आ जाता है हमारा साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री। इसके बाद आ जाता है साढ़े छियासठ डिग्री। इसके बाद यहां पर ऊपर आ जाएगा नब्बे डिग्री। इसके बाद इस अब दक्षिणी गोलार्ध की तरफ जाइए तो यहां पर भी हमारा आ जाएगा साढ़े तेईस डिग्री। फिर इसके बाद यहां पर हम खींचेंगे साढ़े छियासठ डिग्री और फिर यहां पर आ जाएगा सबसे नीचे हमारा नब्बे डिग्री। अब देखिए ये जो है ये अक्षांश रेखाएं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सारे जो है अक्षांश रेखाएं ये इंपॉर्टेंट हैं। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट हैं इस वजह से इनका नाम भी रखा गया है। जीरो डिग्री का तो आपको पता चल गया कि भूमध्य रेखा नाम है, इक्वेटर नाम है, विषुवत रेखा नाम है और भी नाम है। अब इनकी बात कर लेते हैं बाकी की। जो ये हमारा साढ़े तेईस डिग्री है अक्षांश रेखा, इसको कहा जाता है कर्क रेखा, कर्क रेखा। और नीचे जो हमारा साढ़े तेईस डिग्री है इसको कहा जाता है मकर रेखा, मकर रेखा। यानी दक्षिणी गोलार्ध में जो साढ़े तेईस डिग्री है वो उसको कहते हैं मकर रेखा। ऊपर जाइएगा तो साढ़े छियासठ डिग्री है, इसको हम आर्कटिक रेखा या फिर उत्तरी गोलार्ध रेखा कहते हैं, सॉरी इसको हम उत्तरी ध्रुवीय रेखा कहते हैं। अब इसके बाद नीचे देखिएगा तो नीचे जो हमारा साढ़े छियासठ डिग्री है इसको हम अंटार्कटिक रेखा या फिर दक्षिणी ध्रुवीय रेखा के नाम से जानते हैं। फिर यहां पर ऊपर 90 डिग्री आपका उत्तरी, उत्तरी, उत्तरी ध्रुव आ गया और नीचे 90 डिग्री आपका दक्षिणी ध्रुव आ गया। अब समझते हैं कि ये सारी जो रेखाएं हैं ये एक तरीके से इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों यह यहां पर हम बात कर रहे हैं। अब देखिए यहां पर ये जो हमारा इलाका है साढ़े तेईस डिग्री ऊपर से लेकर साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा और नीचे साढ़े तेईस डिग्री मकर रेखा के बीच का जो इलाका है ये जो हमारा इलाका है इतने दूर का, ये इलाका हमारे लिए इंपॉर्टेंट या फिर ये अलग तरीके का इलाका है, इसको कहा जाता है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। और ये जो इलाका है इसमें हर एक पॉइंट पर साल में एक बार न एक बार ऐसा समय आता है जिस समय सूर्य की किरणें बिल्कुल सीधी होती हैं, यानी बिल्कुल आपके सर के ऊपर सूर्य होगा। इस पूरे इलाके में हर एक पॉइंट पर साल में एक बार कम से कम। तो देखिए ये जो इलाका है ये हो गया उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। इसके बाद ये जो ऊपर का हमारे पास इलाका आ जाता है, ये जो हमारे पास इलाका है यहां का, यानी साढ़े तेईस डिग्री से लेकर साढ़े छियासठ डिग्री के बीच का इलाका, उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्ध में भी। तो ये जो हमारे पास इलाका है, ये इलाका यहां पर सूर्य की किरणें सालों भर तिरछी पड़ती हैं, सालों भर तिरछी पड़ती हैं। और यहां पर ये जो साढ़े छियासठ डिग्री वाला जो रेखा है, नीचे भी और ऊपर भी, एक तरीके से सूर्य की किरणों के लिए एक तरीके का हम कह सकते हैं सीमा रेखा है। यानी कि जो हमारा ये ध्रुवीय क्षेत्र है, ये हमारा ध्रुवीय क्षेत्र होता है, ऊपर वाला भी और नीचे वाला भी। जो ये हमारा है, ये वाला रीजन, ये हमारा ध्रुवीय क्षेत्र होता है, साढ़े छियासठ के ऊपर और साढ़े छियासठ के नीचे ये हमारा ध्रुवीय क्षेत्र होता है। यहां पर छह महीने का दिन होता है और छह महीने का रात होता है, यानी कि जब उत्तरी उत्तर ध्रुवीय क्षेत्र में छह महीने का दिन होगा तो उस समय यहां पर रात होगा, लेकिन जब यहां पर दिन होगा तो ऊपर रात होगा। तो ये जो हमारा साढ़े छियासठ डिग्री है, सूर्य की किरणों के लिए एक सीमा का काम करता है। यहीं तक सूर्य के किरण पड़ेंगे जब इस समय में रात हो रहा है, या फिर इस तरफ यहीं तक सूर्य की किरण पड़ेंगे जब इस समय में रात हो रहा है। तो ये इसलिए ये रेखा जो है ये इंपॉर्टेंट है। और ये जो हमारा इलाका है, यानी कि ये जो हमारा साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ डिग्री के बीच का इलाका, चाहे उत्तर ध्रुव में हो चाहे दक्षिणी ध्रुव में, इसको हम कहते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय इलाका। और नीचे तो हमने जो हमारा ध्रुवीय इलाका है इसको हमने समझ लिया। इसके अलावा कुछ और पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं अक्षांश से रिलेटेड, और वो ये है कि देखिए जितने भी अक्षांश हैं उनमें सबसे बड़ा अक्षांश कौन होता है, वो होता है हमारा भूमध्य रेखा, यानी जीरो डिग्री वाला रेखा, विषुवत रेखा, ये सबसे बड़ा होता है। इसके बाद देखिए जितने भी आपके अक्षांश होंगे, चाहे वो एक डिग्री हो, दो डिग्री हो, बीस डिग्री हो, चालीस डिग्री हो, साठ हो, अस्सी हो, या फिर आपका नब्बे तो एक आ, हमारा बिंदु के रूप में होता है नवासी तक, वो सभी जो हैं वो सभी समानांतर होते हैं, लेकिन वो बराबर नहीं होते हैं, इनकी लंबाई बराबर नहीं होती है। सभी जो है वो समानांतर होंगे, इनके बीच की जो दूरी होगी वो लगभग बराबर होगी, थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे होता है लेकिन लगभग बराबर होता है।
और ये जो है इनकी लंबाई बराबर नहीं होती है, यानी कि आपका जीरो डिग्री वाला जो हमारा अक्षांश रेखा ये सबसे लंबा होगा, एक डिग्री उससे छोटा होगा, दो डिग्री और छोटा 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 होते होते यहां पर जाकर एक बिंदु का रूप ले लेगा और नीचे जाकर एक बिंदु का रूप ले लेगा। तो इस तरीके से हमने अक्षांश को डिस्कस कर लिया। अब आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और देशांतर की बात करते हैं। तो देखिए अभी तक हमने अक्षांश की बात की, वहां हमने देखा कि जो अक्षांश है वो एक लेटी हुई रेखा होती है, यानी कि एक तरीके से क्षैतिज रेखा होती है। लेकिन जब हम देशांतर की बात करते हैं, जो देशांतर है वो लेटी हुई रेखा नहीं होती है, क्षैतिज रेखा नहीं होती, बल्कि वो लंबवत रेखा होती है। और ये जो देशांतर होता है ये उत्तरी ध्रुव और नीचे दक्षिणी ध्रुव, इन दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा होती है, यानी यहां से निकलती है और ये यहां जाती है। यानी कि पृथ्वी पर जितनी भी हमारी रेखाएं हैं, देशांतर रेखाएं, वो उत्तर ध्रुव से निकलती हैं और दक्षिण ध्रुव में जाकर मिल जाती हैं। यानी कि यहां पर एक बिंदु से निकलकर दोनों फैलती हैं, सभी सभी देशांतर रेखाएं फैलती हैं और फिर जाकर एक बिंदु में जाकर मिल जाती हैं। तो यहां पर जो देशांतर है ये अक्षांश रेखाएं से अलग कैसे हैं? ये अलग है, पहली तो ये लंबवत रेखाएं हैं, दूसरा बात ये समानांतर नहीं होती हैं, अक्षांश रेखाएं समानांतर होती हैं। तीसरी बात इनकी लंबाई बराबर होती है। हमने देखा था क्या अक्षांश में कि वो समानांतर होती है लेकिन बराबर नहीं होती है, लेकिन देशांतर में क्या है, ये बराबर होती है लेकिन समानांतर नहीं होती है। तो इस वजह से देशांतर जो है वो अक्षांश से अलग है। अब देखिए देशांतर में भी जिस तरीके से हमने देखा था कि अक्षांश में हमारा एक मानक रेखा था, एक जीरो डिग्री था, बिल्कुल उसी तरीके से हमारे देशांतर में भी एक मानक रेखा रखा गया है, जीरो डिग्री रखा गया है, जो कि हमारे जो हमारा इंग्लैंड है, इंग्लैंड के ग्रीनविच, लंदन के पास जो ग्रीनविच है वहां से होकर गुजरता है, और ये हमारा जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री। और यहां से हम देशांतर की गणना करते हैं, यानी यहां से हम गिनते हैं कि कितना देशांतर है, दस डिग्री है, बीस डिग्री है, तीस डिग्री है, इस तरीके से हम गणना करते हैं। अब देखिए जो देशांतर है वो कैसा होता है, वो एक बिंदु से निकलता है और ऐसे ऐसे फैलते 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 फिर जाकर एक बिंदु में मिल जाता है। तो यहां पर देशांतर, दो देशांतर के बीच की जो दूरी है विषुवत रेखा पर, वो होती है एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर। देखिए ये जो दूरी है ये विषुवत रेखा पर याद रखना इसलिए जरूरी है क्योंकि और जगहों पर यह दूरी लगातार बदल रही है, तो आप और जगहों की दूरी जो है वो याद रख के क्या कीजिएगा, आप याद ही नहीं रखने पाएंगे, ये लगातार बदल रही है। विषुवत रेखा पर याद रखिए एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर। अब देखिए यहां पर दो जो हमारे देशांतर रेखाएं हैं इनके बीच जो इलाका पड़ता है इसको ग्रिड कहा जाता है, ग्रिड कहा जाता है। अब देखिए यहां पर अगर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कितनी देशांतर रेखाएं हैं पृथ्वी पर, तो पृथ्वी पर कुल मिलाकर 360 देशांतर रेखाएं हैं, 360 देशांतर रेखाएं हैं। अब देखिए 360 क्यों, हमने अक्षांश में क्या देखा था कि एक एक डिग्री के अंतराल पर हम रेखाएं खींचते हैं, तो उसी तरीके से जब हम देशांतर के देशांतर रेखाओं को एक एक डिग्री के अंतराल पर खींचेंगे तो कितने डिग्री हो गए, 360 डिग्री। किसी भी स्फीयर में, यानी जो हमारे पास गोल होता है, गेंद जैसा आकृति होता है, उसमें हमारा कितना डिग्री होता है, 360 डिग्री होता है। तो 360 हमारे पास देशांतर रेखाएं होती हैं। अब देखिए यहां पर जो हमारा मानक रेखा है जो कि जीरो डिग्री से होकर गुजरता है, इसको हम प्रधान याम्योत्तर या फिर प्रधान मध्याह्न रेखा या फिर ग्रीनविच रेखा के नाम से जानते हैं। और ये जो रेखा है यहीं से गणना होती है, जैसा कि मैंने पहले बताया। अब यहां पर देखिए ये जो हमारा रेखा है इसको हम समय निर्धारण में भी इस्तेमाल करते हैं। ये इस रेखा की भी मैं बात कर रहा हूं और साथ में देशांतर की भी बात कर रहा हूं कि जो देशांतर है उससे पूरी पृथ्वी के हर एक देश के हर एक घड़ी का समय निर्धारण होता है। आपको कैसे पता चलता है कि मेरे घड़ी में अभी पांच बज रहा है या फिर छह बज रहा है या फिर सात बज रहा है? तो इस जो ये हमारा प्रधान मध्याह्न रेखा है या फिर और जो देशांतर है सभी को मिलाकर एक ऐसा तंत्र बनाया गया है, एक ऐसा सिस्टम बनाया गया है जिससे यह पता चलता है कि किस इलाके में किस जगह पर क्या समय हो रहा है। इसके बारे में हम अगले video में डिटेल में बात करेंगे, लेकिन यहां पर शॉर्ट में मैं समझा देता हूं कि कैसे समय निर्धारण होता है। तो देखिए यहां पर यह जो हमारा रेखा है इसके पूर्वी इलाके में और पश्चिमी इलाके में, पूर्वी और पश्चिमी कैसे, तो देखिए ये जो रेखा है ये हमारे पृथ्वी को दो गोलार्धों में बांटता है। तो फिर आप कहिएगा यार ये कैसे हो सकता है, वहां यहां तो हमने विषुवत रेखा को देखा, ये पूरी पृथ्वी पर फैलता है, घूमता है, इस वजह से ये आधा आधा बांट दे रहा है। ये तो अर्धवृत्त है, ये एक देशांतर है जो कि अर्धवृत्त होता है, तो फिर ये पृथ्वी को बराबर भागों में, गोलार्धों में कैसे बांट सकता है? तो यहां पर सिर्फ जीरो डिग्री ये काम नहीं करता है, बल्कि जीरो डिग्री के बिल्कुल उल्टे साइड हमारा 180 डिग्री होता है। तो जीरो डिग्री इधर से और पीछे साइड से आप 180 मिला दीजिएगा तो क्या हो गया, इसने एक वृत्त का निर्माण कर दिया जो कि हमारे पृथ्वी को दो भागों में बांटता है, पूर्वी गोलार्ध और ये पश्चिमी गोलार्ध। तो देखिए पूर्वी गोलार्ध जो है वहां पर आगे बढ़कर हम 180 डिग्री तक गणना करते हैं, यानी कि 0 डिग्री से 180 तक जाते हैं और इधर पश्चिमी गोलार्ध में 180 डिग्री तक जाते हैं। तो देखिए यहां पर ये जो गणना होती है ये आप दो तरीके से कर सकते हैं। पूरी दुनिया में जितने जीपीएस हैं और भी जो पूरे सिस्टम हैं वो इस तरीके से करते हैं, 180 पूर्व में गिनते हैं और 180 पश्चिम गोलार्ध में गिनते हैं। लेकिन आप अगर गणना करें तो 360 तक भी गणना कर सकते कर सकते हैं। देखिए, जब आप 180 और 180 करके गणना कीजिएगा तो आपका जो 180 डिग्री वाला जो रेखा होगा वो पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध दोनों के लिए एक ही रेखा होगा। लेकिन जब आप जब 360 डिग्री करके गणना कीजिएगा तो फिर आपका 0 डिग्री ही आपका 360 डिग्री हो जाएगा। तो इस तरीके से ये पूरा तंत्र काम करता है। अब देखिए यहां पर समय निर्धारण कैसे होता है। समय निर्धारण इस तरीके से होता है कि जो हमारा यहां पर 0 डिग्री हुआ, 0 डिग्री से आगे हमारा इधर समय चलेगा, पीछे इधर समय चलेगा। कुल मिलाकर हमारे पृथ्वी पर कितने देशांतर हैं? 360 देशांतर हैं। और यहां पर हमारा जो पूरा एक तरीके से पूरा पृथ्वी को एक चक्कर लगाने में अपने अक्ष पर कितना समय लगता है? 24 घंटे लगते हैं। तो एक घंटे में पृथ्वी, पृथ्वी कित, कितना डिग्री घूम जाती है? तो वो 15 डिग्री घूम जाती है। या फिर इसको और दूसरे तरीके से कहें तो चार मिनट में, चार मिनट में एक डिग्री घूमता है पृथ्वी, यानी कि चार मिनट में एक डिग्री। तो इस तरीके से कोई भी जगह इस हमारे जो जीरो डिग्री है, प्रधान मध्याह्न रेखा है, इससे जितना डिग्री देशांतर आगे होगा उतना गुना चार मिनट उसका समय आगे चलेगा। और कोई भी जगह इस डिग्री, इस प्रधान मध्याह्न रेखा से जितना डिग्री देशांतर पीछे होगा उसका समय उतना गुना चार मिनट पीछे चलेगा। जैसे कि भारत, भारत का मानक जो हमारा रेखा है, मानक मध्याह्न रेखा जो है, समय रेखा, वो कितना है? साढ़े बयासी डिग्री है, साढ़े बयासी, साढ़े बयासी डिग्री है। उतना गुना चार हमको करना है, गुना चार कीजिएगा तो आपके पास आ जाएगा 330 मिनट, 330 मिनट यानी कि साढ़े पांच घंटे। उसी तरीके से आप दुनिया के हर एक देश का समय निर्धारण कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से पूरी दुनिया के हर एक देश का समय निर्धारण होता है। लेकिन देखिए कई देश हैं जिनका की फैलाव, भौगोलिक फैलाव इतना ज्यादा होता है कि वहां पर एक मानक रेखा से काम नहीं चलता है, वहां पर एक से ज्यादा होते हैं। तो इस video के लिए इतना ही, आगे के और topic हम डिस्कस करेंगे अगले video में। तो मिलते हैं आपसे हम अगले video में अगले topic के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।